इस वीडियो में हम आपके सामने एक छोटा सा मजेदार पहेली लेकर आए हैं जो आप में से ही किसी के द्वारा कमेंट के द्वारा पूछा गया है। तो चलिए देखते हैं क्या है पहेली। पहेली तो बहुत ही मजेदार है, आपको सुनकर समझकर बहुत ही मजा आएगा, ये हमको पता है, इसीलिए इस वीडियो को आप अंत तक जरूर देखिएगा, राइट। तो देखिए क्या है पहेली। लिखा गया है कि नदी के पास खड़े एक आदमी के पास एक शेर, एक बकरी और एक गट्ठर घास है, राइट। अगर वह आदमी पास ना रहे तो शेर बकरी को खा जाएगा और बकरी घास को खा जाएगा। देखिए एक आदमी के पास क्या है, नदी के किनारे खड़ा है वो आदमी और उस आदमी के पास एक शेर है, एक बकरी है और एक गट्ठर घास है। अगर वहां पर वो आदमी मौजूद नहीं रहेगा तो जो शेर है वो बकरी को खा जाएगा या तो फिर बकरी जो है घास को खा जाएगा। ये समस्या हो सकती है। इसका मतलब ये हुआ कि उस आदमी को वहीं पर रहना पड़ेगा, है कि नहीं। देखिए आगे क्या कहा गया है। लिखा गया है उस व्यक्ति के पास एक छोटा सा नाव है। उस व्यक्ति के पास एक छोटा सा नाव है जिसमें उसके अलावा एक समय में सिर्फ एक ही पशु या वस्तु बैठ सकता है। वो छोटा सा नाव में उस आदमी के अलावा, वो आदमी तो बैठेगा ही बैठेगा, उसके अलावा एक ही पशु या फिर वस्तु बैठ सकता है। अब देखिए आगे लिखा गया है, यदि उसे नदी पार करनी है और सभी को सही सलामत उस पार पहुंचाना हो तो यह कैसे मुमकिन है। बहुत ही मजेदार यहां पर सवाल किया गया है। अब आगे देखिए, और वह व्यक्ति न्यूनतम कितने बार इस पार और उस पार आ जा सकता है, राइट। सवाल समझ में आया? अगर आया तो वीडियो को पॉज कीजिए और इसका अगर आंसर जानते हैं तो कमेंट में पहले ही इसका आंसर बता दीजिए, उसके बाद में इस वीडियो को देखिए अपना आंसर मिलाने के लिए, राइट। तो देखिए यहां पर सवाल को समझिए, आकृति बनाकर दिखाते हैं। एक नदी है, क्या है, एक नदी है। अब इस नदी के पास एक आदमी खड़ा है, क्या है, एक आदमी खड़ा है। अब ये आदमी के पास क्या क्या है, एक शेर है, एक बकरी है और एक गट्ठर घास है। क्या है, पहला क्या है, शेर है, और दूसरा में क्या है, बकरी है, शेर बकरी, और तीसरा में क्या है, एक गट्ठर घास है, राइट। अगर ये आदमी यहां पर नहीं रहेगा तो शेर जो है बकरी को खा जाएगा या फिर बकरी घास को खा जाएगा। बहुत बड़ी समस्या है। अब यहां पर आगे बोला गया है कि इस आदमी के पास एक नाव है। क्या बोला गया है, एक नाव है, लेकिन उस नाव में उस नाव में यह आदमी के अलावा एक ही पशु या एक ही वस्तु बैठ सकता है। अगर इस नदी से इस पार से उस पार अगर करना है तो यह आदमी तो बैठेगा ही बैठेगा, क्योंकि नाव चलाएगा कौन? यह आदमी ही चलाएगा। अब इसके पास या तो शेर को बैठा सकता है या फिर बकरी को या तो फिर घास को, एक ही चीज को बैठा सकता है। और इस पार से उस पार करना है, और वो भी क्या, सही सलामत, सही सलामत इस पार से उस पार करना है। और न्यूनतम कितने बार आना जाना वो करेगा ये भी आपको बताना है। बहुत ही मजेदार सवाल है। आप कहेंगे देखिए यहां पर, अगर यहां पर शेर जो है, अगर हम शेर को पहले ले जाएं इस नाव में बिठाकर तो पता चलेगा कि बकरी जो है वो घास को खा गया। या फिर, या फिर अगर घास को ले जाएं इस पार से उस पार नाव के द्वारा तो पता चलेगा शेर बकरी को खा जाएगा, है कि नहीं? तो आप कहेंगे कि नहीं, बकरी को ही ले जाते हैं। चलिए शुरू में हम इस नाव में बिठाकर बकरी को ही ले जाते हैं, हम क्या, ये आदमी ले जाएगा। चलिए एक बार में यहां पर जो बकरी है वो पहुंच गया, बकरी पहुंच गया। अब यहां से तो बकरी हट गया। अब क्या होगा, अब यहां पर फिर दोबारा आना पड़ेगा, दोबारा आना पड़ेगा क्योंकि शेर और घास तो छुटा हुआ है। अब दूसरा बार में क्या आप ले जाएंगे, यदि शेर ले जाएंगे तो अगर जैसे ही ले जाएंगे फिर आपको वापस आना पड़ेगा, तो पता चलेगा कि शेर जो है वो बकरी को खा जाएगा। या फिर आप कहेंगे कि नहीं, दोबारा जो आएंगे उस समय घास ले जाएंगे, तो फिर घास के फिर छोड़ करके शेर को लेने के लिए आना होगा, तो पता चलेगा बकरी जो है वो घास को खा गया। बहुत बड़ी समस्या हो जाएगा। देखिए एक चीज यहाँ पर ऐसा वैसा दिमाग नहीं लगाइएगा कि नहीं बकरी को ले जाएंगे तो बकरी को एक जगह खुट्टा में बांध देंगे, ऐसा नहीं, ऐसा यहाँ पर कंडीशन वगैरह कुछ नहीं है। तीनों एक ही जगह पर रहता है, ना रस्सी उसी कुछ भी नहीं है, ठीक है। तीनों एक ही जगह है। ये आदमी जब तक है तब तक इन लोग तीनों डरा हुआ है, तीनों नहीं ये दोनों डरा हुआ है, घास तो बेचारा वस्तु है, ये क्या डरेगा, है कि नहीं। तीनों सही सलामत है। अगर ये आदमी थोड़ा सा इधर उधर हो जाएगा और अकेले पा गया तो फिर खा जाएगा, है कि नहीं। ये समस्या है यहाँ पर, रस्सी वगैरह कुछ भी नहीं है, ये आपको सपोज करके चलना है, राइट। तो बताइए क्या आंसर होना चाहिए, सोचिए जरा, दिमाग लगाइए। जब तक आप दिमाग नहीं लगाइएगा तब तक आपका मुंड कैसे फ्रेश होगा, है कि नहीं। क्योंकि हम माइंड ही फ्रेश करने के लिए ऐसा पहेली हमेशा लाया करता रहता हूं, राइट। देखिए अब इसका आंसर आपको जानना जरूरी है कि नहीं, क्योंकि बहुत ही इंटरेस्टिंग है। यदि आप जान रहे थे तो अच्छी बात है, नहीं जान रहे हैं तो इसका आंसर जान लें और दूसरे के साथ शेयर करें। अपने भाई बहन हो, माता पिता हो या फिर दोस्त यार हो, उसके साथ भी शेयर कर सकते हैं। खैर ये बहुत purana paheli है, ये बचपन में भी हम लोग सुना करते थे, ठीक है, और इसका आंसर तो बहुत पहले से पता था, ठीक है। देखिए करेंगे क्या, ध्यान से सुनिए। सबसे पहले हम बकरी को ही ले जाएंगे। सबसे पहले किसको ले जाएंगे हम, बकरी को ले गए। अब बकरी को ले गए, अब बकरी को छोड़कर आना पड़ेगा, तो या तो शेर को ले जाएंगे या तो फिर घास को ले जाएंगे। चलिए क्या करेंगे हम, जब यहां से लौटेंगे, जब यहां से लौटेंगे तो दूसरा बार में शेर को ले जाएंगे। पहला बार में बकरी को ले जाएंगे और दूसरा बार में किसको ले जाएंगे, शेर को ले जाएंगे। अब जब शेर को ले जाएंगे तो आप कहेंगे कि भाई शेर को छोड़ दीजिएगा तो पता चलेगा बकरी खा जाएगा। नहीं, यहां पर कंडीशन में कहा गया था कि नाव में एक आदमी के अलावा एक जीव या तो फिर एक वस्तु बैठ सकता है। तो जब शेर को दूसरी बार यहां लेके जाएंगे तो जब यहां से हम दूसरी बार लौटेंगे, दूसरी बार लौटेंगे तब बकरी को साथ में लेते आएंगे, क्योंकि नाव तो खाली रहेगा, बकरी को साथ में लेते आएंगे। अब जब यहां लेते जाएंगे तो यहां केवल बचा क्या था, घास बचा था, क्योंकि शेर और बकरी को तो ले गए हैं वहां पर, और बकरी को साथ में लेते आएंगे और फिर बकरी को यहां छोड़कर उसके बाद में यहां पर घास को लेते जाएंगे। किसको लेते आएंगे, घास को लेते जाएंगे। अब यहां पर घास चला गया, तीसरा नंबर में क्या चला गया, घास चला गया। अब बकरी को यहीं पर छोड़ दिए थे, फिर हमको यहां से यहां आना पड़ेगा, यानी तीसरी बार हमको वहां से लौटना पड़ेगा। फिर यहां से हमको किसको ले जाना पड़ेगा, बकरी को ले जाना पड़ेगा, क्योंकि वहां पर शेर और घास बचा था। शेर तो घास को नहीं खाएगा तो सही सलामत रह जाएगा, है कि नहीं। अब सबसे लास्ट में हम बकरी को ले जाएंगे, राइट। तो सबसे पहले किसको ले जाना है, बकरी को ले जाना है, क्योंकि शेर घास को नहीं खाएगा। अब जब हम पहली बार लौटेंगे तो उसमें क्या करेंगे, शेर को ले जाएंगे और शेर को ले जाकर वहीं छोड़ देंगे और बकरी को साथ में लेते आएंगे। अब बकरी को यहीं पर छोड़ देंगे, फिर घास को लेते जाएंगे। अब क्या करेंगे, फिर खाली वापस लौटेंगे, फिर यहाँ जो बकरी जो छोड़ के गए थे उसको भी ले जाएंगे। तो ये था, इस तरह से मुमकिन है कि हम आसानी से ले जा सकते हैं सही सलामत इन पशुओं को और साथ में घास को भी, राइट। अब यहां पर पूछा गया एक और सवाल कि न्यूनतम कितने बार इस पार और उस पार आ जा सकता है। तो पहला बार में बकरी को लेकर के गए थे, अब जब दूसरी बार लौटे तो उसके बाद में शेर को ले गए थे, मतलब कि दूसरी बार लौटे तो शेर गया था उस समय, तो दो बार हुआ। फिर जब लेके गए तो तीन बार हुआ, फिर वहां से बकरी को लौटे चार बार हुआ, फिर यहां से घास को लेकर गए गए पांच हुआ, फिर वहां से लौटे छह हुआ, फिर बकरी को ले गए सात बार हुआ। यानी सात बार में आप सभी पशुओं को तथा घास को सही सलामत इस पार से उस पार पहुंचा सकते हैं, राइट। तो मुझे उम्मीद है कि आपको समझ में आ गया होगा। अगर समझ में आ गया है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करना नहीं भूलिएगा। तो आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।